दोस्तों, आज के जनरेशन में मिक्सर ग्राइंडर का यूज़ ज़्यादा हो गया है और जैसा कि आप लोगों को पता है मिक्सर ग्राइंडर के अंदर में एक पॉट बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है, वो स्मॉल जार होता है, क्योंकि इसका ज़्यादा यूज़ होता है छोटे जार का। तो इसके अंदर में बहुत सारा प्रॉब्लम आता है, लीकेज का प्रॉब्लम, ब्लेड टूटने का और नीचे जो चक्री होती है coupler उसको घिस जाने का, टूटने का। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी किस तरीके से इसके पार्ट्स को हम रिप्लेस कर सकते हैं। तो कभी भी लीकेज का प्रॉब्लम अगर आ जाए मिक्सर ग्राइंडर के अंदर में तो हमें बुश को रिप्लेस नहीं करना चाहिए। ये नीचे साइड का जो पूरा जार होता है जिसके अंदर में बुश फिक्स किया जाता है, तो पूरा जो बेस होता है उसे हमें रिप्लेस करना चाहिए, क्योंकि बुश चेंज करने से दो से चार टाइम फिर यूज़ करते हैं तो वापस से वैसा ही प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो ये तीन स्क्रू से बेस प्लेट फिक्स होता है और बस इतना सा ही ये दोनों का कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम जो मेन पार्ट्स होता है घूमने के लिए, जो मसाले को या चटनी को बारीक करने का काम करता है, ये हो गया इसका सॉफ्टिंग। सॉफ्टिंग के अंदर में स्क्वायर साइड पे इस तरीके से स्क्वायर बना होता है और ब्लेड का जो बैठने का आ, कट है वो भी स्क्वायर होता है। इस तरीके से रखना है और जिस साइड पे हम इस नट को स्क्रू जिस साइड पे हम टाइट करते हैं उस साइड पे इसको खोलने का होता है और जिस साइड पे हम खोलते हैं कोई भी नॉर्मल स्क्रू उस साइड पे ये टाइट होता है, क्योंकि इसका थ्रेड उल्टा होता है। और इसके बाद हम ब्लेड के साइड पे एक सिर्फ पतला सा ही वाइसर डालेंगे, क्योंकि ज़्यादा हाइट ना हो, क्योंकि हाइट ज़्यादा होगा तो फिर बारीक करने में प्रॉब्लम करेगा। और नीचे साइड पे हम दो वाइसर का यूज़ करेंगे, कोई सा भी वाइसर हो, स्टील का हो या फाइबर का वाइसर हो। इसके बाद हम इस coupler को फिक्स कर लेंगे, बस इतना सा ही काम है। इसके बाद कभी भी इस तरीके का प्रॉब्लम अगर coupler के अंदर में आ जाए तो coupler किस तरीके से खोलना है, रिप्लेस करना है, या ब्लेड को किस तरीके से खोलना है, रिप्लेस करना है, आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा। तो बहुत ही आसानी के साथ में इस तरीके से आप खुद से ही इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।